तो गाइस आज हम सीखने वाले हैं class 10 विज्ञान का बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही आईएमपी क्वेश्चन, और वो क्वेश्चन फिर से आपके लिए diagram वाला है जिसमें मैं आपको step by step बहुत ही आसान तरीके से diagram सिखाने वाला हूं। तो गाइस हमारा आज का जो क्वेश्चन है वह है मानव उत्सर्जन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए। तो मैं आपको पहले ही हिंट दे देता हूं कि इस diagram में हम उत्सर्जन तंत्र के साथ साथ किडनी वगैरह बनाने वाले हैं। तो कितने आसान तरीके से बन सकती है देखते हैं। तो आ जाइए आप फिर से अपनी कॉपी पेंसिल और रबर लेकर शुरू करते हैं कि कैसे हम बनाएंगे। तो इसको बनाने के लिए आपको जो है फिर से दो नलिकाकार संरचना बनानी है। सोचते होंगे कि सर के diagram में हमेशा नलिकाकार संरचनाएं आ ही जाती है, तो भैया बायोलॉजी के यानी कि विज्ञान के जीव विज्ञान वाले में इसी तरीके से चित्र बने हुए होते हैं अधिकतर। इनके आपको दो नलिकाकार मुंह बना देना है गोल करके। अब यहाँ से बात आती है कि हम इस वाले को थोड़ी देर के लिए आगे रखने वाले हैं और इस वाले को थोड़ी देर के लिए पीछे। तो सर थोड़ी देर का मतलब क्या, आप diagram को देखते जाइए आपको खुद समझ में आ जाएगा। हम इसको आगे रखने वाले हैं, मैंने थोड़ा सा हिस्सा इसका कम कर दिया है। आगे रखने के लिए मैं इसके दोनों तरफ के दोनों हाथ बना देता हूँ। जैसे शाहरुख खान हीरोइन के लिए अपने दोनों हाथ फैला देता है, वैसे यहाँ पर इसके दोनों हाथ फैले हुए हैं। और इसको नीचे से हल्का सा कंटिन्यू कर देंगे।
अब उनको बता देना कि तो अभी तक हमने कितना किया।
हम्म, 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 हम्म। तो अभी तक हमने केवल इतना ही किया है कि दो नलिकाकार संरचना बनाई और उसमें से एलएचएस वाली साइड की जो नलिका थी उसके हमने दोनों हाथ निकाल दिए हैं। अब ऐसा करते हैं कि इस वाली नलिका के भी दोनों हाथ बनाने की कोशिश करते हैं। तो उसके लिए हम ऐसा करते हैं कि इसके जो दोनों हाथ होंगे वो इस वाली नलिका के पीछे होंगे। तो उसको हम इस तरीके से बना सकते हैं कि इसका एक हाथ इस तरीके से निकल गया और एक हाथ इसके पीछे छुप गया है, और उसको हम थोड़ा सा इस तरीके से बता सकते हैं। इसके बाद वाला हिस्सा आ जाता है आपको जो है इसमें नीचे उल्टे वाई जैसा स्ट्रक्चर बनाना है। तो जो पीछे वाला जो नलिकाकार संरचना थी अब वो जो है आगे आ जाएगी। आप सोचेंगे कि कैसे, तो मैं बता देता हूँ। अब जो है इसका, इस नलिका का जो वाई वाला हिस्सा जो बटने वाला है वो हमको आगे दिखाना है। तो हमें वैसा बनाने के लिए सबसे पहले इसकी दोनों भुजाओं को इस तरीके से फैला देना है। तो इतने diagram में क्या समझ में आया कि हमने एलएचएस वाले साइड की नलिका की तो दोनों हाथ बना दिए हैं, लेकिन आरएचएस साइड वाली यानी कि उधर वाली नलिका के हमने हाथ पीछे बता दिए तो उसके पैर हमने पहले बना दिए हैं। अब इसके पैरों को अगर हम कंप्लीट करना चाहें तो इस तरीके से कर सकते हैं, नीचे से एक एक लाइनें और बना देते हैं और इसको जो है बंद मुंह से इस तरीके से ढक सकते हैं और इसका गोल मुंह भी बना सकते हैं क्योंकि ये नलिकाकार संरचना ही है। इसके बाद हमने जो पहले वाली नलिका के जिसके हाथ बनाए थे उसके भी पैर बनाने की कोशिश करना है, लेकिन वो ऐसे दिखे कि इस वाली नलिका के पीछे की तरफ बन रहे हैं। तो देखो इस तरीके की संरचना किस तरीके से बना सकते हैं। हम इसको नीचे तक कंटिन्यू करते हैं और अब इसके नीचे से जो है इसके वाई वाले सिरे को निकालना शुरू करते हैं।
तो देखिए पीछे वाले नलिकाकार जो संरचना है उसके भी हमने दो हिस्से बना दिए हैं और दोनों को बांटने के बाद अलग-अलग इस तरीके से जो है डिफ्रेंशिएट कर देते हैं और दोनों के मुंह बना देते हैं। तो इस तरीके की आपकी दो नलिकाकार संरचना बन भी गई है और ये पोज कुछ कुछ टाइटैनिक की तरह लग रहा है जिसमें एक हीरो रहता है उसके आगे एक हीरोइन रहती है। तो अगर आपने टाइटैनिक नहीं भी देखी है तो यहाँ पर आप देख के समझ जाइए कि एल एच एस वाले पाइप के हाथ आगे हैं तो आर एच एस वाले के हाथ पीछे हैं, लेकिन नीचे इसका उल्टा अपोजिट हो रहा है कि उधर वाले साइड के पैर आगे हैं और इधर वाले साइड के पाइप के पैर पीछे हैं, यानी कि ऊपर और नीचे में थोड़ा सा अंतर आ गया है। और इसके बाद का जो हमारा हिस्सा होता है वो है किडनी बनाने का। तो किडनी बनाना बहुत ही आसान है, उसके लिए आपको यहाँ से स्टार्ट करना है। सबसे पहले हम एक सी जैसा स्ट्रक्चर बनाएंगे और इसका उल्टा हम इस तरफ कर देंगे, तो इस तरफ का हमने सी जैसा स्ट्रक्चर ऐसा बना दिया है। उसके बाद इसके ऊपर एक और छोटा सी बना देते हैं और इसके ऊपर भी एक छोटा सी बना देते हैं। तो इतना बनाना तो आपको आ ही जाएगा। सेम कॉपी हमको इधर करना है, उल्टा वाला एक छोटा सी इस तरफ और एक छोटा सी इस तरफ। दोस्तों I hope कि आपको इस तरीके से step by step ये diagram बनाने में मज़ा आता है और आप बना भी पाते हैं। और अगर आप इन वीडियो को एंजॉय करते हैं सच में तो आप एक बार लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए अगर आप नए आए हैं। इसके बाद हम किडनी के स्ट्रक्चर को पूरा करने वाले हैं और वो आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग लगेगी। ये जो ऊपर का एंड और नीचे वाला एंड है इसको हम इस तरीके से मिला देते हैं, तो ये पूरी तरीके से किडनी की तरह अब दिखने लगा है। इसी तरीके से यहाँ पर भी हम इसको मिला देते हैं। आपको ये ध्यान रखना है कि एक किडनी छोटी या एक किडनी बड़ी ना दिखे, आप उन दोनों को इसी तरीके से बनाए कि दोनों लगभग एक बराबर दिखे। इसके बाद हम इसमें हल्की सी डिटेलिंग कर देते हैं, तो इस तरीके से लाइनिंग कर देंगे तो जो है आपको थ्री डी स्ट्रक्चर जैसी जो है किडनी दिखने लग जाएगी। तो दोस्तों diagram आपका थोड़ा सा बड़ा बनेगा, तो एक बार फिर से मैंने कैमरे को थोड़ा सा पीछे धकेला है ताकि आपको पूरा diagram दिखे और आप इजी तरीके से सीख पाएँ। इसके बाद आपको ये करना है कि इस पूरी संरचना के नीचे एक उल्टे मटके जैसी संरचना बना देनी है। तो उल्टे मटके जैसी संरचना बनाने के लिए आपको इस तरीके से बनाना होगा और इसका मुंह जो इस तरीके से है। तो I hope कि ऐसे उल्टे मटके जैसी संरचना आप भी बना पाएंगे, बहुत ही आसान है। थोड़ा सा गोल घुमा के नीचे तक लाना है और दोनों मुंह को थोड़ा सा नैरो करते हुए नीचे एक गोलाई दे देना है और इस तरीके से जो है आपका लास्ट स्ट्रक्चर यानी नीचे वाला स्ट्रक्चर कंप्लीट हो जाएगा। अब हमें करना ये है कि इधर वाली किडनी और इधर वाली किडनी को यहाँ इस वाले स्ट्रक्चर से जोड़ना है। तो कैसे जोड़ेंगे, यहाँ से एक नलिकाकार संरचना बनाएंगे और उसको उल्टा एस जैसा घुमाते हुए यहाँ पर जोड़ देंगे। अब इसका हम कर देंगे डबल। ऐसा का ऐसा ही हमें उस वाली किडनी को भी इस वाले स्ट्रक्चर से जोड़ना पड़ेगा और इस स्ट्रक्चर का नाम क्या है मैं आपको वीडियो के एंड में जरूर बताऊंगा, तो आप वीडियो में बने रहिए और आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से सारे नाम मैं याद भी करा देने वाला हूं। और इससे पहले अगर आप चाहे तो इस स्ट्रक्चर का नाम कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं, मुझे आपकी अच्छी अच्छी कमेंट्स का इंतजार रहेगा। तो हम जोड़ने वाले हैं उस किडनी को, वैसे ही करना है, एस जैसी नलिका निकालेंगे और उसको इस मटकाकार संरचना में जोड़ देंगे।
और इस मटकाकार संरचना में नीचे की तरफ आपको गुच्छे जैसा जालेनुमा स्ट्रक्चर बना देना है। ज़्यादा डिटेलिंग के लिए आप फिर से वैसा कर सकते हैं कि इसमें थोड़ा सा स्केचिंग जैसा कुछ थोड़ा सा अपना क्रिएटिविटी दिखा सकते हैं, तो इससे आपका diagram जो है थोड़ा सा इंटरेस्टिंग और उभार जैसा दिखने लग जाता है, थोड़ा सा थ्री डी स्ट्रक्चर जैसा दिखने लग जाता है। तो लीजिए आपका जो है एक्सक्रीटरी सिस्टम यानी कि उत्सर्जन तंत्र का diagram पूरी तरीके से तैयार हो गया है। और इसमें हमने पहले क्या क्या किया था मैं आपको थोड़ा सा रिवीजन दे रहा हूँ। हमने पहले दो नलिकाएं बनाई थी, पहली वाली नलिका के हाथ खींचे थे, फिर उसको नीचे लाकर दूसरी वाली नलिका के पैर खींचे थे, और उसके बाद हमने किडनी जैसे स्ट्रक्चर बनाए और लास्ट में बनाया मटकाकार आकृतियाँ और दोनों किडनियों को जोड़ दिया। और इस तरीके से step by step बहुत ही आसान तरीके से diagram तैयार हो गया है। अब इसके बाद जो है आपको इसके नेमिंग वगैरह ही याद करना है, तो मैं आपको इसके नेमिंग बताने वाला हूं। तो चलिए अब शुरू करते हैं उत्सर्जन तंत्र यानी कि एक्सक्रीटरी सिस्टम का नेमिंग, लेबलिंग यानी कि इसका हम नाम किस तरीके से करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इसमें दो किडनियाँ दिख रही है। किडनी को हिंदी में वृक्क कहते हैं, और अगर ये उत्सर्जन तंत्र वाला व्यक्ति अगर आपकी तरफ देखेगा तो उसके लिए राइट वाला हिस्सा इस तरफ होगा, तो इस तरफ वाली किडनी को हम जो है दायां वृक्क कहेंगे। दायां वृक्क, दायां मतलब सीधे हाथ की तरफ और वृक्क का मतलब किडनी, तो उस तरफ वाला हिस्सा अपने आप कहलाएगा बायां वृक्क। अगर आप इसे इंग्लिश में लिखते हैं तो इस तरफ वाली राइट किडनी और उस तरफ वाली लेफ्ट किडनी लिखाएगी। और उसके बाद जो है आपको ये वाला जो हिस्सा है इसमें से आप एक को नाम दे दीजिए महाधमनी, यानी कि धमनी आर्टरी जो होती है वो वाला काम शुद्ध रक्त ले जाने वाली धमनी है, इसलिए हमने उसका नाम महाधमनी रख दिया है। और इसके बाद वाली जो दूसरी धमनी है इसे हम नाम दे देंगे महाशिरा, यानी कि इसके अंदर अशुद्ध रक्त बहेगा। एक तरफ वाली महाधमनी, दूसरी तरफ वाली महाशिरा। और ये जो हमने इस आकार की नलिका से किडनी को एक स्ट्रक्चर से जोड़ा था, उस नलिका का नाम है मूत्रवाहिनी, यानी कि इसके अंदर से जो हमारा यूरिनेशन होता है वो किडनी के थ्रू इस वाले स्ट्रक्चर में पहुंचता है। मूत्रवाहिनी के बाद जो नीचे वाला हिस्सा है जिसका नाम आप जानने के लिए उत्सुक हैं, तो उस संरचना का नाम है आशय। ऐसा आशय जो मूत्र को एकत्र करता है, यानी कि यूरिन को स्टोर करने वाला आशय है, तो इसका नाम हो जाएगा मूत्राशय। और मूत्राशय का इंग्लिश नेम होता है ब्लैडर। और ये जो हमने नलिका बनाई है इसका नाम होता है इंग्लिश में यूरेटर। इसके बाद ये वाला हिस्सा जहाँ से मूत्र हमारे शरीर से बाहर हो जाता है तो इसे हम मूत्र द्वार कह सकते हैं। तो होता यही है कि हमारी जो किडनी होती है वो रक्त को छानने का काम करती है। रक्त में से काम की चीज़ फिर से शरीर में पहुंचा दी जाती है और अशुद्ध चीज़ मूत्र के द्वारा किडनी से पहुंचती है मूत्राशय में, और फिर हमको लगता है कि टॉयलेट आने वाली है, हमको प्रेशर फील हो जाता है और फिर हम मैं I go to toilet sir बोल के जाते हैं और बाकी का काम आप जानते हैं। तो दोस्तों चित्र तो पूरा बन गया है, लेकिन आपको पता है कि हमारे बॉडी में एक इमरजेंसी हार्मोन बनता है और उस हार्मोन की ग्रंथियां जो होती है दोनों किडनियों पे पाई जाती है। उन किडनियों को बनाना है तो आप इन दोनों किडनियों के ऊपर टोपी जैसी कुछ संरचना बना सकते हैं, जैसे कि किडनी ने अपने अब खुद की टोपी पहन रखी है, ऐसे ही इस तरह भी हम बनाएंगे। और इस ग्रंथि को बोलते हैं एड्रिनल ग्रंथि। एड्रिनल ग्रंथि से एक हार्मोन बनता है जिसे हम एड्रिनल हार्मोन के नाम से जानते हैं, और ये हार्मोन हमारे लिए इमरजेंसी हार्मोन का काम करता है। जैसे कि आप गली में कभी जा रहे हो और अचानक से आपके पीछे कुत्ता भौंकता हुआ दौड़ने लग जाए तो आप कितनी स्पीड से भागते हैं, उस समय आपको एनर्जी देने के लिए जो हार्मोन काम करता है वो एड्रिनल ग्रंथि से निकला हुआ हार्मोन होता है, जो आपको अचानक से बहुत ज़्यादा एनर्जी दे देता है। इस तरीके से आपका उत्सर्जन तंत्र भी रेडी हो गया है, किस तरीके से बनाते हैं ये भी आपको पता है और इसके लेबलिंग भी आपको पता चल गया है। तो कैसा लगा वीडियो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट तक शेयर कीजिए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा आईएमपी क्वेश्चन में से एक है। तो मैं आपको बता दूं कि इतने ही प्यारे तरीके से हमने और भी diagram वाली वीडियोस बनाई हैं, जैसे मानव पाचन तंत्र का चित्र, नेफ्रॉन का चित्र, मानव हृदय का चित्र, तंत्रिका तंत्र का चित्र। अगर आप इन सभी वीडियोस को भी एंजॉय करना चाहते हैं, इनसे कुछ सीखना चाहते हैं, तो आई बटन में जाकर इन वीडियोस से सीख सकते हैं।